हेलो स्टूडेंट्स, मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल Tayari Online में। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं Worksheet नंबर 58। Worksheet नंबर 58 सामाजिक विज्ञान भूगोल का Worksheet है और आज हम भूगोल में पाठ 2 भारत का भौतिक स्वरूप जानेंगे। यह Worksheet है क्लास नाइन्थ का। बच्चों, Worksheet को स्टार्ट करने से पहले आप यहाँ अपना नाम लिखें और यहाँ आप अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखें। ये Worksheet है 26 नवंबर 2020 का। अब यहाँ देखिए बच्चों, यहाँ एक मैप दिया हुआ है, हमें इसी मैप के आधार पर कुछ प्रश्न दिए हुए हैं। सबसे पहले यहाँ देखिए, नीचे दिए गए भारत के मानचित्र में निम्नलिखित को उचित चिन्हों की सहायता से दिखाइए। हमें क्या दिखाना है? पहला अरावली पर्वत, दूसरा अन्नामुदी पर्वत चोटी, तीसरा छोटा नागपुर का पठार, चौथा कोंकण तट और पांचवा है पश्चिम तट। अब देखिए बच्चों, भारत के मानचित्र में इन जगहों के बारे में हमें बताना है कि ये कहाँ-कहाँ पे अवस्थित हैं। तो सबसे पहला है हमारा अरावली पर्वतमाला। अरावली पर्वतमाला कहाँ है? तो यहाँ है हमारा अरावली पर्वतमाला, इस जगह पे। उसके बाद दूसरा है अन्नामुदई चोटी। अन्नामुदई पर्वत चोटी कहाँ है? तो ये है दक्षिण भारत में, तमिलनाडु के आसपास। तो यहाँ तमिलनाडु के पास, तो यहाँ पे आप लिखेंगे अन्नामुदई। अन्नामुदई पर्वत जो चोटी है वो यहाँ पे है तमिलनाडु में। उसके बाद छोटा नागपुर का पठार। तो छोटा नागपुर का पठार कहाँ है? तो ये मिलेगा आपको झारखंड में, छोटा नागपुर ये आपको झारखंड में मिलेगा। उसके बाद कोंकण तट, चौथा हमारा है कोंकण तट। देखिए यहाँ से यहाँ तक का जो भाग है यह कहलाता है कोंकण तट, यहाँ लिख सकते हैं कोंकण तट। उसके बाद पांचवा हमारा है पश्चिमी घाट। तो पश्चिमी घाट यहाँ से लेकर के पूरा यहाँ तक है, ये कहलाता है पश्चिमी घाट। चलिए हम एक बार इमेज भी देख लेते हैं। तो यहाँ देखिए बच्चों, ये है अरावली, दूसरा था हमारा अन्नामुदई, तो यहाँ है आपका अन्नामुदई इस जगह पे। तीसरा था हमारा छोटा नागपुर, छोटा नागपुर का पठार झारखंड में है। और उसके बाद कोंकण तट, कोंकण तट जो है वह गोवा से लेकर के यहाँ तक है। उसके बाद आपका आ जाता है वेस्टर्न घाट, ये रहा आपका वेस्टर्न घाट।
चलिए अब इसमें दिए गए प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न हमारा है, काराकोरम श्रेणी में सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो काराकोरम में सबसे ऊंची चोटी केटू है। अब यहाँ देखिए, इसमें सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो केटू। दूसरा, नर्मदा और तापी नदियों के बीच में कौन सी पर्वत श्रृंखला है? तो नर्मदा और तापी नदियों के बीच में सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला है। प्रश्न संख्या दो का उत्तर हो जाएगा ये। तीसरा है, विंध्य श्रेणी के उत्तर में कौन सा पठार स्थित है? तो बच्चों, विंध्य श्रेणी के उत्तर में मालवा का पठार स्थित है। चौथा है, कोरोमंडल तट के पास स्थित भारत के दो राज्यों के नाम लिखिए। तो कोरोमंडल तट के पास भारत के वो दो राज्य कौन-कौन से हैं? तो तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश। देखिए यहाँ पे है तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश। अगला प्रश्न हमारा है, पूर्वी घाट भारत के मानचित्र में किस दिशा में स्थित है? तो पूर्वी घाट किस दिशा में स्थित था? तो यहाँ देखिए, यहाँ पे था पूर्वी घाट, इस जगह पे मैं यहाँ पे ग्रीन लाइन से आपको बता रही हूँ, यहाँ पे क्या था? पूर्वी घाट। तो यहाँ पे था पूर्वी घाट, ईस्टर्न घाट। तो ये हो गया हमारा कहाँ पे? दक्षिण पूर्वी दिशा में। तो इसका उत्तर हो जाएगा दक्षिण पूर्वी दिशा में पूर्वी घाट स्थित है। तो बच्चों ये Worksheet यहीं समाप्त होता है। Worksheet आपको कैसा लगा कमेंट करके अवश्य सूचित करें। तो मिलते हैं अगले Worksheet में। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं अगले Worksheet में। आप सबका धन्यवाद।